हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं ज्ञानेंद्र सिंह सिब्बू, आपका दोस्त, और आप देख रहे हैं अपना favourite channel A to Z concept. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं किराना होलसेल बिजनेस में कमाई कैसे बढ़ाएं, क्योंकि जब हम होलसेल बिजनेस पे बात करते हैं, किराना होलसेल या जनरल स्टोर होलसेल बिजनेस के बारे में या प्रोडक्ट की होलसेलिंग की बात बात करते हैं, तो जाहिर सी बात समझ में आती है कि भाई होलसेल का बिजनेस यानी बेहद कम मार्जिन, वो भी किराना जनरल स्टोर के प्रोडक्ट में तो बहुत ही कम मार्जिन होती है होलसेल बिजनेस। लेकिन ऐसा नहीं है कि कमाई नहीं है, आज भी होलसेलर, बहुत ऐसे होलसेलर हैं जो लाखों लाख रुपए महीने कमाते हैं बड़े आराम से, ठीक है। लेकिन भाई वो कमाते हैं, उनको टेक्निक, थोड़ा समय लगाया फिर कमाया। लेकिन आप अगर अभी अब शुरू करने जा रहे हैं या फिर हो सकता है साल भर छः महीने में आपने शुरू की है और आपको लग रहा था करने से पहले कि इसमें कमाई बहुत ज़्यादा होगी, अब आपको लग रहा है यार ये तो बहुत कम कमाई हो रही है होलसेल में, क्योंकि इसमें जो मार्जिन होती है ना, अगर सब आ, देखा जाए ऑन एवरेज अगर देखा जाए तो इसकी जो मार्जिन होती है वो एक से दो परसेंट ही हो जाती है, वो भी ब्रांड प्रोडक्ट। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच परसेंट आप मार्जिन ले सकते हैं इस बिजनेस में। तो पूरी डिटेल में चर्चा करेंगे इस वीडियो में कि कैसे आप अपनी कमाई को बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो के स्पॉन्सर्ड हैं किराना क्लब। किराना क्लब एक ऐप है जिसको आप डाउनलोड करेंगे तो आपको किराना जनरल स्टोर से रिलेटेड बहुत सारे स्कीम का पता चलेगा, नए नए ऑफर्स का पता चलेगा, मंडी किस मंडी में क्या भाव चल रहा है वो भी पता चलेगा। जब आप टाइम से अप टू डेट होंगे तो आप बिजनेस को बहुत अच्छे से ग्रो कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी जिससे आपको बिजनेस में हेल्प मिलेगा उसको आगे बढ़ाने के लिए। तो ज़रूर इंस्टॉल करें किराना क्लब ऐप, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों होलसेल बिजनेस में कमाई बढ़ाने के लिए आपको सबसे पहला काम तो यही करना पड़ेगा जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो है वैरायटी को बढ़ाना। बहुत लोग ऐसे हैं जो होलसेल के बिजनेस में तो आ चुके हैं लेकिन वैरायटी नहीं रख पाते हैं, और किराना जनरल स्टोर बिजनेस में वैरायटी रखना अपने आप में एक ऐसे ही सफलता हो जाती है कि अगर आप सारे प्रोडक्ट का मेल रखे हैं तो आप ऐसे ही सफल हो जाते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लोग नहीं कर पाते, मेल नहीं लगा पाते हैं। और ये बिजनेस ही है मेल का। मेल क्यों लगाना है? क्योंकि जो रिटेलर है, जो छोटा दुकानदार है, वो हर चीज़ बेचता है, गांव में, छोटे कस्बों में, मोहल्ले में बैठ के बेचेगा, और उस वो जो सामान आपसे खरीदने आएगा तो उसको सारा सामान अगर एक जगह से मिल जाएगा तो उसके टाइम, उसका टाइम भी बचेगा, क्योंकि वो छोटा व्यापारी, वो दुकान बंद करके आया, किसी को बैठा के आया है एक घंटे डेढ़ घंटे के लिए जल्दी से सामान लेने, तो वो दस जगह जाना पसंद नहीं करते हैं जो रिटेलर होते हैं, जो छोटे दुकानदार होते हैं, ठीक है। अगर आप पूरा वैरायटी रखते हैं ना, सब प्रोडक्ट रखते हैं, जो एक, अब आपको ये जानना जरूरी होगा कि भाई जो गांव मोहल्ला छोटे मोटे आप कहाँ पे खोले हैं, उस जगह पे क्या लोगों की नीड है, किस तरह के प्रोडक्ट बिकते हैं। ऐसा नहीं है आपको बहुत महंगे प्रोडक्ट रखने हैं, बहुत सस्ते प्रोडक्ट रखने हैं, अनब्रांड रखने हैं, ब्रांड रखने हैं। आपको इतना तो पता चल ही जाएगा दो तीन महीने में कि आपके एरिया में जो मांग है सबसे ज़्यादा बिकता क्या है।
जब हम शुरू शुरू में दुकान खोलते हैं तो हम अपने हिसाब से प्रोडक्ट रखने की कोशिश करते हैं, ये रखेंगे, वो रखेंगे, ब्रांड रखेंगे, लोकल नहीं बेचेंगे, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन आपके रखने से दुकान नहीं चलती, दुकान चलती है जो रिटेलर, जो छोटे दुकानदार, जो कस्टमर मांग रहे हैं उसे आप रख के बेचना पड़ेगा। ये दुकानदारी होती है, अपने हिसाब से हम थोड़ी बेच पाएंगे भाई। कस्टमर को अगर जो सामान चाहिए वही सामान अगर आप उसे देंगे तभी तो आपकी बिक्री बढ़ेगी, ठीक है। तो आपको वैरायटी बढ़ानी पड़ेगी, ये कला आपको सीखना। हाँ, वैरायटी बढ़ाने के लिए ध्यान दीजिए, अगर आपके पास पूंजी कम है तो आप कैसे वैरायटी बढ़ाएंगे। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही आता है, पूंजी कम है, बहुत ज़्यादा पैसा लग जाएगा। तो आप कुछ इस तरीके से प्लान करिए कि आप देखिए कि डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर हैं तो डिस्ट्रीब्यूटर से लेंगे, या अपने बड़े होलसेलर से भी बहुत लोग सामान ले लेते हैं, ठीक है, जो कुछ परसेंट रख के वो दे देता है। तो आपको करना क्या है, जल्दी जल्दी खरीदारी करनी है, फटाफट खरीदारी करनी है आपको। यानी कि आज अगर आपने बीस हज़ार का सेल कर दिया तो अगले दिन जो प्रोडक्ट कम हुआ दस पंद्रह हज़ार का माल आपकी दुकान में आ जाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से रोटेशन, फास्ट रोटेशन करना है। जब आपके पास पूंजी होगी तो आप स्टॉक रख सकते हैं, एक हफ्ता, दस दिन, एक महीने, दो महीने का स्टॉक आप रख सकते हैं। तब आप वो आपके पास पूंजी होने का क्या मतलब, जैसे पैसा एक लगाने का मतलब ये होती है कि आपके पास ज़्यादा पूंजी हो गई तो आप स्टॉक में स्टॉक खरीद लिया, सस्ता मिल गया, ज़्यादा उठा लिया। लेकिन जब आपके पास लिमिटेड पूंजी है तो आप डेली खरीदारी करिए, इससे अच्छा उपाय कोई नहीं। और कमाई बढ़ाने के लिए दूसरी जो टॉपिक है वो है दोस्तों, उधार पर कंट्रोल करना। बहुत ज़्यादा लोग, आप लोग जानते हैं कि जब रिटेलर आते हैं उधार लेके जाते हैं, लोग उधार मांगते हैं, तो इस पर पूरा कंट्रोल करिए, ठीक है, कि जितना कम से कम, क्योंकि एक चीज़ तो आप दिमाग में नोट कर लीजिए कि उधारी से बिजनेस आगे नहीं बढ़ता है। एक नहीं एक दिन वो जो उधार जिसको दे रहे हैं वो आपकी दुकान छोड़ के चला जाएगा, ठीक है। अगर आपने दस लोगों को दिया है तो नौ लोग तो आपको छोड़ के जाने वाले हैं आने वाले समय में। तो इस वजह से आज अभी से कंट्रोल करिए उधारी पे, आप उसको दीजिए जो आप हंड्रेड परसेंट आपको फेथ हो कि ये दे देगा। हालांकि इसमें हंड्रेड परसेंट भी फेथ वाले भी फेल हो जाते हैं, फिर भी आप अपने आ, मतलब माइंड से, दिमाग से जो आपका कह रहा हो दिल, उसको दीजिए, ठीक है, जिसे आप ले सकते हो उसी को दीजिए, बाकी ना करने की हिम्मत रखिए और सीधे मना करिए, इस पे कंट्रोल करिए, क्योंकि वहाँ पे आपकी पूंजी भी फंसती है, प्रॉफिट भी फंसता है, सब कुछ फंसता है, प्रोडक्ट भी चला जाता है, ठीक है। तो कोशिश करिए कि उधारी पे पूरा कंट्रोल करें। तीसरी चीज़ है ऑफर और स्कीम बनाइए, कुछ ऑफर और स्कीम बनाइए अपने से कि कैसे हम ग्राहक को आकर्षित करें कि भाई आ, इस महीने अगर आपने बीस हज़ार का प्रोडक्ट खरीद लिया तो आपको एक इनाम, दस हज़ार का प्रोडक्ट खरीद लिया तो ये इनाम, पाँच हज़ार का प्रोडक्ट खरीद लिया तो ये इनाम। उससे क्या होगा, रिटेलर सोचेगा यार कई जगह से हम सामान लेते हैं, यहाँ से लेंगे तो हमारा पाँच हज़ार हो जाएगा तो कुछ तो मिलेगा, दस हज़ार हो जाएगा कुछ तो मिलेगा, बीस हज़ार का सामान लेंगे कुछ तो मिलेगा। और ऐसा कोई रिटेलर नहीं है जो आपको तीस दिन आए तो तीस हज़ार का सामान आपकी दुकान से ना ले जाए, अगर आप एक होलसेलर हैं तो। ये सब दिमाग आप लगाइए, बहुत आसान है, इसको समझिए। बताने के लिए एक मिनट में मैंने बता दिया, लेकिन आपको समझने में उसको बनाने में थोड़ा समय लगेगा। चौथी चीज़ है आप सीजनल सामान रखिए। सीजनल सामान जैसे भाई होली, दिवाली, रक्षाबंधन, 15 अगस्त, 26 जनवरी, बकरीद, ईद, ये सारे त्यौहार जब हमारे देश में बहुत सारे त्यौहार आते हैं तो बहुत अलग-अलग प्रोडक्ट बिकते हैं। जैसे 15 अगस्त 26 जनवरी आ गया तो झंडा, बहुत सारी चीज़ें तिरंगे की बिकती हैं, तो उसे आप रखिए, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जो रिटेल गाँव मोहल्ले में जो दुकान है उस पर ज़रूर बिकता है, आपने देखा होगा। तो आप होलसेलर है तो आपको रखना ज़रूरी पड़ेगा। होली में आप कलर रख सकते हैं, अबीर रख सकते हैं, दिवाली में आप बहुत सारे मोमबत्ती रख सकते हैं, बहुत सारे झालर वगैरह आते हैं इस, इस तरीके के फैंसी फैंसी और बहुत सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है, उसको आप रख सकते हैं। तो अलग-अलग त्योहारों में कुछ अलग-अलग स्पेशलिस्ट चीज़ आती है जो आप रख सकते हैं, तो उससे आपकी बिक्री बढ़ेगी और ग्राहक भी थोड़ा, क्योंकि उसको पता है यार एक ही जगह से मिल जाएगा हमको, तो हमको किसी भी सीजन में और किसी भी समय दूसरे के यहाँ नहीं जाना, तो ग्राहक भी आपसे बंधेगा। और बहुत मतलब 25-50 ग्राहक अगर आपके रेगुलर हो गए तो आप लाखों रुपए तो ऐसे ही कमा लेंगे यार, ठीक है। पांचवा चीज़ ये है कि आप अगर एक होलसेलर हैं तो कुछ कंपनियों की एजेंसी लीजिए। एजेंसी लेना बहुत ज़रूरी है। जो प्रोडक्ट आपके यहाँ सबसे ज़्यादा बिक रहा है या सबसे ज़्यादा डिमांड है आपके काउंटर से, उसकी आप कोशिश करें कि एजेंसी लें। क्योंकि कोशिश इस वजह से, क्योंकि पहले ना पहले से कोई ना कोई तो लिया होगा, तो आपको ये कोशिश करनी है कि हम किसी प्रोडक्ट की या उस प्रोडक्ट की एजेंसी कैसे लें। एजेंसी लेंगे तो जाहिर सी बात है 4 से 5% आपको एक्स्ट्रा बच जाएगा, क्योंकि जिससे आप खरीदते हैं वो भी तो कमाता है। तो आप एजेंसी ले लेंगे तो आप सप्लाई भी कर देंगे और साथ ही साथ अपने काउंटर से आप उसे 1% 1.5% सस्ता करके भी बेच सकते हैं। उससे आपके काउंटर की एक रीच बढ़ेगी और सबसे बड़ी बात आपकी प्रॉफिट भी बढ़ेगी। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये जो 5 पॉइंट मैंने आपको बताया ये आपको समझ में आए और ये बहुत ही इफेक्टिव आइडिया है जो हमने खुद अपने बिजनेस में अप्लाई किया है और बहुत ज़्यादा बिक्री होती है, बहुत लोग आते हैं। और आपको जब कस्टमर, जब जैसे मैंने आपको बताया कि 30 से 40 50 अगर आपको दुकानदार रेगुलर मिल गए ना, तो आप सोच के देखिए कि एक दुकानदार अगर तीस हज़ार पैंतीस हज़ार कम से कम महीने का सामान ले जा रहा है तो चालीस पचास हज़ार दुकानदार अगर आप चालीस पचास दुकानदार अगर खरीदते हैं तो कितना ज़्यादा आपका सेल होगा और प्रॉफिट आप निकाल लीजिए 3 से 4% पे, महीने के लाख डेढ़ लाख दो लाख रुपए आप आराम से कमाएंगे। हाँ, ये हो सकता है कि शुरुआत में आपके पैसे की कमी हो तो मेल जो जैसे मैंने आपको बताया कैसे बनाना है उस पर ध्यान दीजिए। मेल वैरायटी बहुत ज़्यादा रखनी होती है होलसेलर में, तो इस पे आप ध्यान दीजिए। ऐसा नहीं है कि बस बैठ गए कस्टमर को इंतजार किए, 1-2 साल बोर हो जाएंगे फिर बिजनेस बंद कर देंगे, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो ये जानकारी आपको काफ़ी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिए। काफ़ी ज़्यादा कंजूसी करते हैं आप लोग, वीडियो को लाइक नहीं करते और नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर, कर दीजिएगा। और Instagram फेसबुक पे फॉलो करने के लिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मैंने दे दिया है, वहाँ पर हमें फेसबुक पे जरूर फॉलो करिए। ये सारी वीडियो आपको फेसबुक पे भी मिल जाएगा क्योंकि आप लोग फेसबुक जरूर चलाते होंगे, ठीक है। और किराना क्लब ऐप जरूर डाउनलोड करिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।